हेलो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे हॉलिवुड की फिल्म मैन इन ब्लैक से जुड़े कुछ अन्नोन और इंटरस्टिन फैक्ट्स के बारे में तो इस वीडियो को पूरा देखिए और चलल को सब्सक्राइब करिए मैन इन ब्लैक ये एक अमेरिकन साइंस फिक्शन एक्शन फिल्म थी इसको रिलीस किया गया था 4 जुलाई 1997 को इसमें हमें में लीट कास्ट पर नजा रहे थे हैं टॉमी ली और विली स्मित और इस फिल्म को डैरेट किया था बैरी सॉमर फिल्ल ने इस फिल्म का बजट रखा गया था 9 करोड यूएस डॉलर और इस फिल्म में बॉक्स ओफिस पर टोटल 58 करोड यूएस डॉलर का बिजनेस किया था और ये उस साल की सुपर हिट फिल्म साबित हुई थी और इस फिल्म को IMD में 7.3 रेटिंग दी गई है और आप बात करते हैं इस फिल्म से जुड़े कुछ इंटरस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जिसके लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं फैक्ट नमबर बन जब डिरेक्टर ने इस फिल्म की स्क्रिप्ट विली स्मित को सुनाई तो उन्हें ये स्क्रिप्ट पसंद नहीं आई और उन्होंने इस फिल्म में काम करने से मना कर दिया लेकिन बाद में अपनी वाइफ के कहने पर उन्होंने इस फिल्म में काम करने के लिए हा कर दी फैक्ट नमबर टू नजर रखना कि कोई जानवरों को तंग या मार तो नहीं रहा है और इस फिल्म के एक सीन में कई सारे कॉक्रोच का इस्तमाल किया गया था जब ये बात Human Society को पता चली तो उन्होंने शूटिंग को रोकने का उटर दिया लेकिन डिरेक्टर ने उन्हें समझाया कि किसी भी कॉ कोई नुक्सान नहीं होगा और शूटिंग पूरी होने के बाद Human Society ने एक एक कॉक्रोच को गिना था इस सीन को करने के लिए किसी रियल कॉक्रोच का इस्तमाल नहीं किया गया था बलकि एक बटर के पैकेट का जूज किया गया था अगर वो इस सीन के लिए किसी रियल कॉक्रोच का जूज करते तो Human Society वाले उन पर कई पैनल्टी लगा देते फैक्ट नमबर एट फिल्म का एक करेक्टर फ्रैंक जिसको पग ब्रीट के डॉग ने प्ले किया था मुवी रिलीज होने के बाद लोग इस डॉग को एस सुपरस्टार की तरह ट्रीट करने लगे थे और इस ब्रीट के डॉग की सेल बढ़ने लगी थी मुझको तो ये फिल्म बहुत पसंद आय थी आपको ये फिल्म कैसी लगी और आपको इस फिल्म का कौन सा इंटरस्टिंग फैक्ट पसंद आया प्लीस हमें कमेंट में जरूर बिताइए और हमें comment में ये जरूर बताए कि आपको आगे किस movie का interesting fact जारना है Thank you